Hello guys, welcome to economic classes. आज आपको Mode की Continuous Series के क्वेश्चन समझा रहे हैं। Continuous Series यानी कि सतत श्रेणी के क्वेश्चंस को निकालने के भी दो तरीके होते हैं, इंस्पेक्शन मेथड और दूसरा ऑल्टरनेटिव मेथड। Continuous Series में Mode को निकालने के लिए यदि फ्रिक्वेंसीज रेगुलर हैं तो हम इंस्पेक्शन मेथड का यूज़ करेंगे। क्वेश्चन दिया गया आपको, क्लास इंटरवल है जीरो से टेन, टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से thirty, thirty to forty, forty to fifty, fifty to sixty और सिक्सटी टू सेवेंटी। इसकी फ्रिक्वेंसीज है eight, six, four, twelve, nine, three, two. By inspection हमें पता चल रहा है, निरीक्षण के द्वारा दिखाई दे रहा है कि ट्वेल्व वैल्यू सबसे बड़ी है। तो ट्वेल्व क्या हुआ, एफ वन हुआ, उससे ऊपर की वैल्यू एफ जीरो होती है जो फोर हुई, और उसके नीचे की वैल्यू एफ टू होती है जो नाइन हुई। फॉर्मूला है हमारा Z is equal to L one plus F one minus F zero upon two F one minus F zero minus F two into I. L one यानी कि लोअर लिमिट क्या है थर्टी, एफ जीरो हमारी फोर है, एफ वन ट्वेल्व है, एफ टू नाइन है और इंटरवल हमारा दिखाई दे रहा है जो टेन का है। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं इसका और देखते हैं। Thirty plus twelve minus four upon two into twelve minus four minus nine into ten. Simple है, twelve minus four is equal to eight और उसको टेन से मल्टीप्लाई किया आपने, आपका एटी आया, और टू इंटू ट्वेल्व को आपने मल्टीप्लाई किया ट्वेंटी फोर और माइनस माइनस प्लस होता है इसलिए नाइन और फोर आपका थर्टीन हुआ। तो thirty plus eighteen upon eleven divide करके आया सेवन पॉइंट टू सेवन और इसको आपने थर्टी में प्लस किया तो आया थर्टी सेवन पॉइंट टू सेवन। इस तरह से यदि फ्रिक्वेंसी रेगुलर है तो बाय ऑब्जर्वेशन ही हम मॉडल क्लास का पता लगा लेते हैं। मॉडल क्लास कहते हैं कि जैसे यहाँ पर मॉडल क्लास थर्टी टू फोर्टी है तो उसके सामने की फ्रिक्वेंसी ट्वेल्व है, तो हम आसानी से पता लगा सकते हैं कि ट्वेल्व को लेकर हम अपने पूरे क्वेश्चंस को निकाल सकते हैं। अब सेकंड फार्मूला है ऑल्टरनेटिव फार्मूला। यदि इंस्पेक्शन मेथड के द्वारा हमें फ्रिक्वेंसीज इरेगुलर नज़र आ रही हैं तब हम ग्रुपिंग टेबल को प्रिपेयर करते हैं। क्वेश्चन है zero to ten, ten twenty, twenty to thirty, thirty to forty, forty to fifty, fifty to sixty, sixty to seventy, seventy to eighty और एटी टू नाइन्टी। फ्रिक्वेंसीज है twenty, thirty five, sixty, eighty two, seventy eight, sixty eight, thirty two, twelve और एट। टेबल बनाते हैं इसकी, वही सेकंड और थर्ड में टू टू वैल्यूज को प्लस करेंगे और फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स में थ्री थ्री वैल्यूज को टोटल करके लिखा जाएगा। जो आपको डिस्क्रीट सीरीज का क्वेश्चन समझाया था उसमें भी आपको ग्रुपिंग टेबल बनानी सिखाई थी। ग्रुपिंग टेबल बनाने के बाद आप देखिए सबसे बड़ी वैल्यू सेकंड रो में 146 है, थर्ड में 160 है, फोर्थ में 220 है और फिफ्थ में 178 और सिक्स में 220 है। इन तीनों वैल्यूज़ को देखते हैं कि किस किस को प्लस करके बनाई गई है। 146, 78 प्लस 68, 160, 82 प्लस 78, 228, 82 प्लस 78 प्लस 68, 178, 80, 78 प्लस 68 प्लस 32 और 220, 60 प्लस 82 प्लस 78, यानी कि 78 मैक्सिमम टाइम आई है, 5 टाइम आई है। जबकि सबसे बड़ी वैल्यू 82 है। यहाँ पर मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी 78 की है जो 5 टाइम यूज किया गया है, जबकि सबसे बड़ी वैल्यू 82 है, इसलिए हम डेंसिटी टेस्ट का यूज करेंगे। हम दोनों मॉडल क्लास को लेते हैं, दोनों क्लास इंटरवल्स को लेते हैं, 30 टू 40 और 40 टू 50। 30 टू 40 F zero F one F two sixty eighty two, forty to fifty में F zero F one F two eighty two seventy eight और 68, इनको टोटल करके आया 228। या 40 टू 50 मॉडल क्लास की वैल्यू की ऑफ एफ वन सेवेंटी एट यानी कि ज़्यादा है। यदि हम कंपेयर करते हैं तो मॉडल क्लास 30 टू 40 की एफ वन की वैल्यू 82 से है, इसलिए यहाँ हम ऑल्टरनेटिव फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। फॉर्मूला हमारा है z is equal to L one plus F two upon F zero plus F two into I. यहाँ हम एफ वन की वैल्यू को छोड़ देते हैं। 40 plus 68 upon 82 plus 68 into 10, 40 plus 680 upon 150 divide करके आया आपका 4.53। उसको 40 में प्लस करते हैं तो आंसर आता है 44.53। तो z is equal to 44.53। इस प्रकार हमने आपको बताया कि यदि फ्रिक्वेंसीज इरेगुलर है तब हम ग्रुपिंग मेथड का यूज करेंगे, और अपने यदि ग्रुपिंग मेथड का यूज करने के बाद हम देखते हैं कि जो वैल्यू है मॉडल क्लास की जो वैल्यू है वो उसकी ज़्यादा आ रही है, जो वैल्यू वहाँ पर फ्रिक्वेंसीज में कम है, तो हम ऑल्टरनेटिव फॉर्मूले का यूज़ करते हैं।